Data की में जो consumption में जो इतनी तेज ग्रोथ आ रही है, इसका फ़ायदा किन कंपनियों को मिल सकता है, ये फोकस करना ज़रूरी है। तो आइए कुशल हमारे साथ है सब कुछ बताने के लिए। कुशल बताइए।
बिल्कुल सर, तो जैसे कि आपने राइटली पॉइंट आउट किया है कि 2028 तक यानी कि आगे आने वाले पाँच सालों में जो data consumption है वो 62 GB per user per month ये आंकड़ा आता हुआ दिखेगा। इसके पहले अगर आप 2022 का डेटा देखेंगे तो करीबन अभी हम 20 जीबी पर पहुंचे हैं, तो ऑलमोस्ट यहाँ से तीन गुना यहाँ पर डेटा ग्रोथ आने की उम्मीद लगाकर चल रही है। तो काफ़ी सारे एनालिस्ट अब ये मान रहे हैं कि यहाँ पर जो data consumption बढ़ेगा उससे बहुत बड़ा फायदा काफ़ी सारी जो टेलीकॉम इक्विपमेंट कंपनियां हैं उनको आता हुआ नजर आता है। इनफैक्ट यहाँ पर आप देखिए कि यूएस, चीन, इनको भी हम अगले पाँच सालों में पीछे छोड़ते हुए नजर आएंगे, क्योंकि 5G की जो ग्रोथ है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप है, वो बहुत ही तेजी से भारत में बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और ये इसी वजह से आप देखिए लगातार हमारा जो पहले डेटा कॉस्ट हुआ करता था 2014 में करीबन टू सिक्सटी नाइन रुपीज़ पर जीबी, अब ये घटकर 2022 में साढ़े तेरह रुपये पर जीबी हो गया है। तो कॉस्ट एक तरफ घट रहा है और data consumption लगातार बढ़ता हुआ जा रहा है और बहुत ही सिग्निफिकेंट पेस के साथ यहाँ पर data consumption बढ़ रहा है। अब यही मैं देख रहा था कि जब 2014 में एक GB per user per month consumption होता था, अब आप देखिए 62 जीबी का हम यहाँ पर आकलन लगाकर चल रहे हैं अगले आने वाले पाँच सालों में 20 जीबी पर तो हम ऑलरेडी पहुंच चुके हैं। तो एक जीबी से 20 जीबी के बीच अगर आप देखें तो यहाँ पर काफ़ी सारी टेलीकॉम कंपनियां, अगर आपने 2014 जनवरी में इन्वेस्ट किया होता उसके बाद किस तरह के रिटर्न्स है वो मैं आपको बताता हूं। आप देखिए आज साढ़े नौ साल हो चुके हैं उस बात को, विंध्या टेलीलिंक्स एक हज़ार बासठ परसेंट का इन्होंने रिटर्न दिया है। औसतन पर ईयर अगर आप देखेंगे इस कैलकुलेशन के हिसाब से तो 112 परसेंट का रिटर्न बनता है। वहीं D link, I T I, Sterlite Tech, यहां पर भी 50 परसेंट से लेकर 78 परसेंट तक का ईयरली रिटर्न आया है आपको। और साथ ही टाटा कम्युनिकेशन वन ऑफ आपका फेवरेट पिक्स, यहां पर भी ऑलमोस्ट 44 परसेंट का पिछले साढ़े नौ सालों में ये पर ईयर रिटर्न आते हुए दिखे हैं अगर आपने उस टाइम पे इन्वेस्ट किया और अभी अगर निकाला है। और तेजस नेटवर्क ऑफकोर्स जून 2017 से यहां पर कैलकुलेशन की गई है तो 31 परसेंट के रिटर्न इनके भी आए हैं औसतन अगर पर ईयर एवरेज बेसिस पर देखें तो। सिग्निफिकेंट बहुत ही बेहतरीन रिटर्न, क्योंकि consumption बढ़ रहा है तो इनकी जितने भी इक्विपमेंट्स हैं उनकी रिक्वायरमेंट भी मल्टीफोल्ड लेवल्स पर बढ़ती हुई दिखी है और इसका रिफ्लेक्शन आपको इनके स्टॉक प्राइस पर आया है।
ओके, तो ये इंटरेस्टिंग खबर है अनिल जी। डेटा भी consumption भी बढ़ने वाला है और उसके साथ फिर ये जो सारी कंपनीज हैं इस पर भी आपको करना है फोकस। और देखिए पिछले आठ नौ सालों में किस तरह से डेटा का हमारा यूसेज बढ़ा है।
बिल्कुल, तो डेटा के यूजेस पर ज़बरदस्त एक्शन।